हेलो स्टूडेंट्स, जय हिंद। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम इक्वेशन चैप्टर के क्वेश्चन करेंगे जो कि 2013 के फर्स्ट और सेकंड पेपर में पूछे गए हैं। CDS के पेपर की बात कर रहे हैं अपने। पहले क्वेश्चन के साथ शुरू करते हैं जो कि 2013 के फर्स्ट पेपर का क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन में क्या बोला गया है? X Y Z had taken a dinner together. The cost of meal of Z was 20% more than Y. The cost of meal of Z was, Z की जो कॉस्ट है वो वाई से 20% ज़्यादा है। जेड की जो कॉस्ट है वो वाई से 20% ज़्यादा है। तो मैंने यहाँ पर वाई लिख लिया और वाई से 20% ज़्यादा का मतलब 120/100, कुछ ऐसा लिख लिया। और अगर आप इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो आप देखेंगे कि वाई और जेड का जो रेशियो आ रहा है वो फाइव बाय सिक्स आ रहा है। वाई और जेड का जो रेशियो है वो फाइव बाय सिक्स आ रहा है। The cost of meal of X was, X की जो मील की जो कॉस्ट है वो five by six as much as cost of meal of Z. Z की जो मील है उसकी फाइव बाय सिक्स है, कुछ इस तरीके से बोला गया। मतलब यहाँ से मैं कह सकता हूँ कि एक्स और जेड का जो रेशियो है वो आपके पास फाइव बाय सिक्स आ रहा है। अब आप इन दोनों इक्वेशंस को काम में लेकर एक्स, वाई और जेड तीनों का रेशियो देख सकते हो कितना आएगा। जेड की वैल्यू दोनों में सिक्स सिक्स है तो जेड की जगह पर सिक्स रख दिया। एक्स की वैल्यू फाइव और वाई की वैल्यू भी फाइव है, तो ये मेरे पास एक्स, वाई और जेड की जो कॉस्ट है उसका रेशियो आ गया। क्वेश्चन में बोला गया वाई ने सौ रुपये पे किए, मतलब ये जो फाइव यूनिट है ये सौ रुपये के बराबर है। तो वाई ने अगर सौ रुपये पे किए हैं, इंटू ट्वेंटी कर दो, इंटू ट्वेंटी कर दो, इंटू ट्वेंटी कर दो। इसका मतलब जो टोटल खर्चा हुआ वो सौ प्लस सौ प्लस एक सौ बीस, तीन सौ बीस रुपये इस क्वेश्चन का आंसर है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा तीन सौ बीस रुपये। डी ऑप्शन आपके पास आंसर रहेगा क्योंकि उसने टोटल खर्चा पूछा था कितना आएगा। तो पहले क्वेश्चन का आंसर डी ऑप्शन, आंसर तीन सौ बीस रुपए। चलो दूसरे क्वेश्चन को अपने शुरू करते हैं। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है? दूसरा क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है कि सिस्टम ऑफ इक्वेशन है, इस इक्वेशन के कैसे सॉल्यूशन है। तो मैंने A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two को देखा यहाँ पर, तो तीन बटा छः, एक बटा में दो और माइनस चार बटा में माइनस आठ आ रहा है। और मुझे पता है ये तीनों रेशो आपस में बराबर होते हैं, और जब ये तीनों रेशो आपस में बराबर होते हैं तब हमारे पास इनफाइनाइट सॉल्यूशन आते हैं। तो इस इक्वेशन का आंसर हो जाएगा इनफाइनाइट सॉल्यूशन। दूसरे क्वेश्चन के बाद मैं तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ता हूं।
कहता है for what value of k x plus five जो है वो इस इक्वेशन का एक फैक्टर है। अगर x प्लस फाइव इस इक्वेशन का फैक्टर है तो x is equal to minus five इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। X प्लस फाइव अगर इस इक्वेशन का एक फैक्टर है तो x is equal to minus five इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। तो x की जगह पर माइनस फाइव पुट कर दो। जहाँ जहाँ x आ रहा है, उसकी जगह माइनस फाइव पुट कर दो और आपके पास k की वैल्यू आ जाएगी। X की जगह पर माइनस फाइव पुट कर दिया। और यहाँ से आप देख पा रहे हैं कि फाइव के की वैल्यू वन सिक्सटी आ रही है और k की वैल्यू आपके पास बत्तीस आ रही है। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। K की वैल्यू थर्टी टू है। ये हमारा 2013 के फ़र्स्ट पेपर का तीसरा क्वेश्चन है। तीसरे क्वेश्चन के बाद मैं चौथे क्वेश्चन की ओर चलता हूँ। चौथे क्वेश्चन के बारे में क्या कुछ बोला गया देखते हैं। The number consist of two digit whose sum is ten. X plus y की वैल्यू आपको टेन दे रखी है। If digit of numbers are reversed then number decrease by thirty six. जब किसी नंबर के दोनों डिजिट को रिवर्स कर दिया जाए तो ये जो नंबर बनता है ओरिजिनल नंबर से थर्टी सिक्स कम है। मतलब ये हो गया कि ओरिजिनल नंबर ये है और ये बड़ा है और ये थर्टी सिक्स कम है। मतलब इसमें थर्टी सिक्स अगर मैं ऐड करूँगा तो दोनों आपस में बराबर हो जाएँगे। और यहाँ पर आप इस इक्वेशन को सॉल्व करके देख सकते हैं कि nine x minus nine y की वैल्यू थर्टी सिक्स आ गई है और x माइनस वाई की वैल्यू चार आ गई है। X माइनस वाई की वैल्यू चार हो जाएगी, x प्लस वाई की वैल्यू दस हो जाएगी। ये मेरी पहली इक्वेशन है, ये दूसरी इक्वेशन है। और इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके x की वैल्यू सेवन आ रही है, y की वैल्यू थ्री आ रही है। X की वैल्यू सेवन है और y की वैल्यू आपके पास थ्री है। क्वेश्चन में बोला क्या गया? कहता है हाँ x की वैल्यू सेवन और y की वैल्यू थ्री है, इसका मतलब नंबर वो सेवेंटी थ्री है जिसकी बात हो रही है। The number is divisible by composite number. क्या सेवेंटी थ्री किसी कंपोजिट नंबर से डिवाइड होता है? गलत। सेवेंटी थ्री एक प्राइम नंबर है। कहता the number is multiple of a prime number. क्या सेवेंटी थ्री किसी प्राइम नंबर का मल्टीपल है? नहीं, सेवेंटी थ्री तो खुद एक प्राइम नंबर है। दूसरा स्टेटमेंट भी गलत है। आपके पास इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा नीदर वन नोर टू। ये इस क्वेश्चन का आंसर। क्वेश्चन नंबर चार के बाद क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर चलता हूँ, जो कि 2013 के फ़र्स्ट पेपर का ही क्वेश्चन है। Ten chair and six table, ten chair plus six table का जो कॉस्ट है वो बयालीस सौ रुपये है। Three chair and two table, three chair plus two table, इसकी कॉस्ट आपको दे रखी है उन्नीस सौ रुपये। क्वेश्चन में पूछा गया है चार चेयर प्लस फाइव टेबल, इसका रेट क्या होगा, ये क्वेश्चन है।
तो ठीक है अभी सेकंड इक्वेशन को तीन से मल्टीप्लाई करके माइनस कर देते हैं। तो सी की वैल्यू आपके पास आ रही है 500 और सी की जगह जब आप 500 पुट करेंगे तो टी की वैल्यू आपके पास आएगी 200। सी की जगह पर 500 पुट कर दें, टी की वैल्यू 200 आ जाएगी। तो जैसे ही सी की जगह 500 पुट करेंगे ये 2000 बनेगा, टी की जगह 200 रखेंगे तो ये 1000 बनेगा और आपके पास इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा तीन हज़ार रुपये आ जाएगा। ये ऑप्शन आपके पास आंसर है। तो ये था आपके पास 2013 के फर्स्ट पेपर का पांचवा क्वेश्चन, जो कि आपके पास linear equation of two variable का था। क्वेश्चन नंबर पाँच के बाद क्वेश्चन नंबर छः, क्वेश्चन नंबर छः क्वाड्रेटिक इक्वेशन का क्वेश्चन है। Two x square minus eleven x plus five equal to zero, ये आपको इक्वेशन दे रखी है और डिफरेंस ऑफ रूट्स पूछा है, अल्फा माइनस बीटा पूछा है और अल्फा माइनस बीटा होता है अल्फा प्लस बीटा का whole square minus four alpha beta और इस पूरे का रूट, ये होता है। तो यहाँ से अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू आ रही है इलेवन बाई टू और अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू आ रही है फाइव बाई टू। ये दोनों वैल्यू उठाकर मैं यहाँ पर पुट कर देता हूँ तो अंडर रूट में आएगा एक सौ इक्कीस बटा में चार माइनस बीस बटा में दो और ये बनेगा अंडर रूट के अंदर एक सौ इक्कीस माइनस चालीस बटा में आ गया चार, जो कि हो जाएगा अंडर रूट में एट्टी वन बाई फोर, जो कि नाइन बाई टू होगा और आपके पास आंसर आएगा फोर पॉइंट फाइव। ए ऑप्शन आपके पास इस क्वेश्चन का आंसर होगा, ए ऑप्शन। दोनों रूट का सम हमारे पास इलेवन बाई टू है, दोनों रूट का प्रोडक्ट हमारे पास फाइव बाई टू है और उन दोनों की हमने वैल्यू पुट करी तो दोनों रूट्स का डिफरेंस आ जाएगा, अल्फा माइनस बीटा आ गया, जिसका आंसर फोर पॉइंट फाइव है। तो ये था 2013 के फर्स्ट पेपर का सिक्स क्वेश्चन। सातवें क्वेश्चन की ओर चलता हूँ, जो भी, जो कि 2013 के फर्स्ट पेपर का ही है। X square minus beta b x, x square minus b x plus c equal to zero. कहता है इसका एक रूट दूसरे रूट का स्क्वायर है, मतलब एक रूट अल्फा है और दूसरा रूट अल्फा स्क्वायर है। तो मुझे पता है कि दोनों रूट का जो सम होता है वो माइनस बी अपॉन ए होता है और वहाँ से पता है, पता लगा कि अल्फा प्लस अल्फा स्क्वायर की वैल्यू आ रही है बी और दोनों रूट का जो प्रोडक्ट होता है वो सी बाई ए होता है। तो यहाँ से अल्फा क्यूब की वैल्यू आपके पास आ गई सी, तो अल्फा की वैल्यू आ गई सी की पावर वन बाय थ्री। ये अल्फा की वैल्यू उठाकर इसमें पुट कर दो तो ये हो जाएगा सी की power one by three plus c की power two by three is equal to b आ गया। मैं दोनों साइड होल क्यूब कर दूंगा। होल क्यूब करने पर इधर ए प्लस बी के होल क्यूब का formula a cube plus b cube plus three a b, three a b into a plus b into a plus b.
कुछ ऐसा हो गया। ये आ गया c plus सी स्क्वेयर, ये हो जाएगा थ्री सी, और इसकी वैल्यू पुट कर देंगे अपने, इसकी जगह पर वैल्यू पुट कर देंगे और इसकी वैल्यू आपके पास आ जाएगी। आपको क्वेश्चन के अंदर पता ही है, ऊपर लिखा हुआ है, इस पूरे की वैल्यू बी है, तो इसकी जगह पर मैं बी पुट कर देता हूँ, इज इक्वल टू बी का क्यूब आ जाएगा। ये आपके पास इस क्वेश्चन का आंसर है। ये इस क्वेश्चन का आंसर होएगा कि b cube is equal to c plus c square plus three b c है, जो कि आपके पास ए ऑप्शन में गिवन है। तो एक इक्वेशन से अल्फा की वैल्यू निकालकर दूसरी इक्वेशन में पुट कर दी। ये आपके पास क्वेश्चन नंबर सेवन है, जिसका आंसर ए ऑप्शन रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन के बाद मैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर चलता हूँ। ये 2013 के फर्स्ट सेकंड पेपर का क्वेश्चन है, तो 2013 के सेकंड पेपर का ये मेरा पहला क्वेश्चन है। चलो देखते हैं। X प्लस वाई की वैल्यू आपको सेवन दे रखी है, थ्री एक्स प्लस वाई की वैल्यू आपको तेरह दे रखी है क्वेश्चन में, कुछ ऐसा, ठीक बात है। इस इक्वेशन में से इसको माइनस करो तो टू एक्स की वैल्यू आ गई सिक्स, एक्स की वैल्यू हो जाएगी थ्री, एक्स की जगह तीन पुट करेंगे तो वाई की वैल्यू आ जाएगी चार। हमारे से पूछा गया है इसकी वैल्यू, और इसको देखकर आप कह सकते हो कि ये तो टू एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर है, ये तो टू एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर है। तो एक्स की जगह पर थ्री पुट कर दो तो three into two six, six plus four ten हो गया, और टेन का स्क्वायर आपसे पूछा गया क्या होगा, सो इस क्वेश्चन का आंसर है। तो ये भी नकली सा क्वेश्चन था, एक्स और वाई की वैल्यू निकल गई, उसके बाद हमने जो भी पूछा था उसकी वैल्यू निकाल ली। तो 2013 के सेकंड पेपर का ये मेरा पहला क्वेश्चन था। दूसरे क्वेश्चन की ओर चलता हूँ। दूसरा question, a bus start with some passenger, bus के अंदर कुछ एक्स पैसेंजर थे। At the first stop one fifth of passenger get down, one fifth चले गए, ये बंदे चले गए, बचे कितने हैं, फोर बाय फाइव एक्स बच गए। And forty passenger get in, चालीस पैसेंजर आ गए हैं बस में। At the second stop half of the passenger get down, इसमें से आधे चले गए, आधे चले गए मतलब two by five x plus twenty चले गए, और बचे कितने, बचे भी आपके पास two x by five plus twenty इतने बच गए। अब कहता है थर्टी इन हो गए, इसके अंदर तीस ऐड कर दिए। अब बस के अंदर जो टोटल पैसेंजर है वो सत्तर है, तो इस पूरे, इस पूरे को सेवेंटी के बराबर कर दो, आंसर आ जाएगा। तो two x by five plus twenty plus thirty is equal to seventy. सत्तर में से पचास गए, बीस आ गया, और बीस इंटू पाँच सौ, तो एक्स की वैल्यू आपके पास आ रही है पचास आ रही है, एक्स की वैल्यू यहाँ पर फिफ्टी आ रही है। The number of passenger with which in bus started was, शुरू में बस में कितने पैसेंजर थे ये पूछा गया था, एक्स की वैल्यू पूछी गई है। बी ऑप्शन आपके पास इस क्वेश्चन का आंसर है।
तो ये आपके पास linear equation of single variable का क्वेश्चन था और 2013 के सेकंड पेपर का क्वेश्चन है। मैं तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ता हूँ। क्वाड्रेटिक इक्वेशन का एक क्वेश्चन आ गया और ये 2013 के सेकंड पेपर का है। Consider the following statement in respect of quadratic equation. आपको ये इक्वेशन दे रखी है। The product of roots is equal to sum of roots. Product of root होता है सी बाय ए, जो कि इतना आएगा। सम ऑफ रूट्स होता है माइनस का बी अपॉन ए, जो कि इतना आएगा। दोनों अलग अलग हैं, पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। उसने बोला product of roots is equal to sum of the roots, गलत हो गया। दूसरा, the roots of equation are always unequal and real. कहता है इस इक्वेशन के दोनों रूट जो हैं वो रियल होंगे और अलग अलग होंगे। मैं ये बात चेक कर लेता हूं कि इस इक्वेशन के रूट की नेचर कैसी होगी। तो मुझे b square minus four a c को चेक करना है कैसा होगा। तो बी स्क्वायर का तो बी स्क्वायर ही आ जाएगा, four a c four a b आ जाएगा यहाँ पर, फोर ए बी। अब b square minus four a b में से बी कॉमन लेता हूं तो पीछे बचा b minus four a, b minus four a. अब मुझे ए और बी के बारे में यहां पर कुछ नहीं पता कौन पॉजिटिव है कौन नेगेटिव है। मतलब b square minus four a c की वैल्यू जो है, b square minus four a c की जो वैल्यू है, मतलब कह सकता हूं कि b square minus four a b की जो वैल्यू है ये नेगेटिव भी हो सकती है पॉजिटिव भी हो सकती है। जब तक हमें ए और बी के बारे में ढंग से नहीं पता ये वैल्यू पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी हो सकती है। इसलिए मैं बोलूंगा कि इस इक्वेशन के रूट रियल भी हो सकते हैं इमेजिनरी भी हो सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन में बोला है हमेशा रियल होंगे, इसलिए स्टेटमेंट गलत है। इस क्वेश्चन का answer neither one nor two आएगा। दोनों स्टेटमेंट को मुझे यहाँ पर गलत बोलना पड़ेगा क्योंकि किसी भी स्टेटमेंट के अंदर पूरा ढंग से ए और बी के बारे में नहीं बताया हुआ। तो ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर चार की ओर चलते हैं। कहता है x square minus x minus one equal to zero. Equation को देखकर मैंने अल्फा प्लस बीटा निकाल लिया, वन आएगा। अल्फा इंटू बीटा निकाल लिया, माइनस वन आएगा। इक्वेशन को देखकर ये दो बातें निकाल ली। Alpha square plus beta square होता है अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta upon alpha square minus beta square को मैं कह सकता हूं ये होता है a plus b into a minus b, लेकिन ए माइनस बी वाले एक बार पहले पढ़ा ही है तो इसका आ जाएगा होल स्क्वायर, कुछ इस तरीके से। अब अल्फा माइनस बीटा का जो होल स्क्वायर होता है वो इक्वल टू होता है अल्फा प्लस बीटा के whole square minus four alpha beta के। इसके अंदर वैल्यू पुट करो तो ये आएगा one minus four into minus one, तो ये आ जाएगा फाइव आ जाएगा, ये आपके पास आ जाएगा फाइव प्लस का। अब सभी की वैल्यू इसके अंदर सब्सटीट्यूट कर दो। अल्फा प्लस बीटा की जगह वन रखा, अल्फा इंटू बीटा की जगह माइनस वन रखा, अल्फा प्लस बीटा की जगह वन रखा, अल्फा माइनस बीटा के होल स्क्वायर की जगह पर फाइव रख दिया। तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा one plus two, three by five इसका आंसर है, थ्री बाय फाइव, जो कि आपके पास बी ऑप्शन रहेगा। तो क्वेश्चन नंबर चार का आंसर बी ऑप्शन है, थ्री बाय फाइव। इक्वेशन को देखकर रूट का सम निकाल लिया, इक्वेशन को देखकर रूट का प्रोडक्ट निकाल लिया और उसके बाद जो जो पूछा था उसके अंदर वैल्यू को सब्सटीट्यूट कर दिया।
क्वेश्चन नंबर चार के बाद क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर बढ़ता हूँ। क्वेश्चन नंबर पाँच, यहाँ पर ये x square plus one upon x square है, इसको मैं लिख सकता हूँ x plus one by x का whole square, x plus one by x का होल स्क्वायर माइनस टू लिख सकता हूँ, और प्लस आपके पास eight into x plus one by x है plus fourteen equal to zero. ये फोर्टीन में से टू को माइनस कर देता हूँ तो x plus one by x का whole square plus eight into x plus one by x का x plus one by x plus twelve equal to zero. अब यहाँ पर आपके पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है, इसको थोड़ी देर के लिए y मान लो, तो y square plus eight y plus twelve equal to zero, इस इक्वेशन के दो फैक्टर होंगे y plus two y plus six equal to zero. तो यहाँ पर y plus six वाला फैक्टर आपको ऑप्शन में दे रखा है, सी ऑप्शन आपके पास आंसर हो जाएगा, क्योंकि y की जगह पर हम रख सकते हैं जो हमने माना था x plus one by x, तो x plus one by x plus six जो है वो इस इक्वेशन का फैक्टर है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा। तो ये क्वाड्रेटिक, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का क्वेश्चन था और हमारा 2013 के सेकंड पेपर का पांचवा क्वेश्चन था। तो इसी के साथ ही 2013 के सारे क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। तो इस वीडियो के अंदर हमने सात क्वेश्चन 2013 के फर्स्ट पेपर के किए हैं और पांच क्वेश्चन हमने 2013 के सेकंड पेपर के किए हैं। Thank you सभी को, जय हिंद।